बोलो तुलसा मैया श्री शालिग्राम देव भगवान की जय। तुलसा विवाह कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि के दिन मनाया जाता है। तुलसी विवाह में माता तुलसी का विवाह भगवान शालिग्राम के साथ किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि तुलसी विवाह करने से कन्यादान के समान फल प्राप्त होता है। इसलिए यदि किसी की कन्या ना हो तो उसे अपने जीवन में एक बार तुलसी विवाह अवश्य करना चाहिए, ताकि वह कन्यादान करने का पुण्य प्राप्त कर सके। dharmik मान्यताओं के अनुसार इस दिन देवी तुलसी बैकुंठ धाम को गई थी। जो व्यक्ति विधि विधान के साथ tulsi vivah संपन्न करता है, उसके मोक्ष प्राप्ति के द्वार खुल जाते हैं। तुलसी और शालिग्राम देव भगवान का विधिपूर्वक पूजन करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो चलिए अब मैं आपको तुलसी जी की कथा सुनाता हूँ। एक बार भगवान शिव ने अपने तेज को समुद्र में फेंक दिया। उससे एक महातेजस्वी बालक ने जन्म लिया। यह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से पराक्रमी दैत्य राजा बना। इसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी था। कालनेमी की कन्या वृंदा से उसका विवाह हुआ। जालंधर महाराक्षस था। अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लक्ष्मी की कामना से युद्ध किया, परंतु समुद्र से ही उत्पन्न होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्वीकार किया। वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लालसा में कैलाश पर्वत पर गया। भगवान देवाधिदेव शिव का ही रूप धार कर माता पार्वती के समीप गया, परंतु माता पार्वती ने अपने योग बल से उसे तुरंत पहचान लिया तथा वहां से वे अंतर्ध्यान हो गई। देवी पार्वती ने क्रुद्ध होकर सारा वृतांत भगवान विष्णु को सुनाया। जालंधर की पत्नी वृंदा अत्यंत पतिव्रता स्त्री थी। उसी के पतिव्रत धर्म की शक्ति से जालंधर ना तो मारा जाता था और ना ही पराजित होता था। इसलिए जालंधर का नाश करने के लिए वृंदा के पतिव्रत धर्म को भंग करना बहुत ही आवश्यक था। इस कारण भगवान विष्णु ऋषि का वेश धार कर वन में जा पहुँचे, जहां वृंदा अकेली भ्रमण कर रही थी। भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे, जिन्हें देखकर वृंदा भयभीत हो गई। दोनों राक्षसों को भस्म कर दिया। उनकी शक्ति देख वृंदा ने कैलाश पर्वत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पति जलंधर के बारे में पूछा। ऋषि ने अपने माया जाल से दो वानर प्रकट किए। एक वानर के हाथ में जालंधर का सिर था तथा दूसरे के हाथ में धड़। अपने पति की यह दशा देखकर वृंदा मूर्छित होकर गिर पड़ी।
जब वह होश में आई तो उन्हें ऋषि ने होश में आने पर उन्होंने ऋषि रूपी भगवान से विनती की कि वह उसके पति को जीवित कर दे। भगवान ने अपनी माया से पुनः जलंधर का सिर धड़ से जोड़ दिया, परंतु स्वयं भी वह उसी शरीर में प्रवेश कर गए। वृंदा को इस छल का तनिक भी आभास ना हुआ। जालंधर बने भगवान के साथ वृंदा पतिव्रता का व्यवहार करने लगी, जिससे उसका सतीत्व भंग हो गया। ऐसा होते ही वृंदा का पति जालंधर युद्ध में हार गया। इस सारी लीला का जब वृंदा को पता चला तो उसने क्रुद्ध होकर भगवान विष्णु को हृदयहीन शिला होने का शाप दे दिया। अपने भक्तों को शाप भगवान विष्णु ने स्वीकार किया। अपने भक्त के शाप को भगवान विष्णु ने स्वीकार किया और शालिग्राम पत्थर बन गए। सृष्टि के पालनकर्ता के पत्थर बन जाने पर असंतुलन की स्थिति हो गई। यह देखकर सभी देवी देवताओं ने वृंदा से प्रार्थना की वह भगवान विष्णु को शाप मुक्त कर दें। वृंदा ने भगवान विष्णु को शाप मुक्त कर स्वयं आत्मदाह कर लिया। जहाँ वृंदा भस्म हुई वहाँ तुलसी का पौधा उगा। भगवान विष्णु ने वृंदा से कहा, हे वृंदे, तुम अपने सतीत्व के कारण मुझे laxmiji से भी अधिक प्रिय हो गई हो। अब तुम तुलसी के रूप में सदैव मेरे साथ रहोगी। तब से हर साल कार्तिक के महीने में देव उठनी ekadashi का दिन tulsi vivah के रूप में मनाया जाता है। जो मनुष्य भी मेरे शालिग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा उसे इस लोक और परलोक में विपुल यश प्राप्त होगा। उसी दैत्य जालंधर की यह भूमि जालंधर के नाम से विख्यात है। सती वृंदा का मंदिर मोहल्ला कोट किशनचंद में स्थित है। इसे कहते हैं कहते हैं इस स्थान पर एक प्राचीन गुफा भी है जो सीधा हरिद्वार तक जाती है। सच्चे मन से चालीस दिन तक सती वृंदा के मंदिर में पूजा करने से सभी मनोरथ पूरे होते हैं। जिस घर में तुलसी होती है वहाँ यमदूत कभी नहीं जाते। मृत्यु के समय जिसके प्राण मांजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं, वह पापों से मुक्त होकर बैकुंठ धाम को प्राप्त होता है। जो मनुष्य तुलसी व आंवले की छाया में अपने पितरों का श्राद्ध करता है, उसके पितृ मोक्ष को प्राप्त होते हैं। इस प्रकार माता तुलसी और विष्णु हरि का विवाह संपन्न हुआ। तुलसी संग शालिग्राम ब्याहे, सज गई उनकी जोड़ी। tulsi vivah संग लगन शुरू हो आए, जल्दी लेकर आओ पिया तुम डोली। बोलो तुलसा मैया श्री शालिग्राम देव भगवान की जय।